अज़ वीडियो हम पढ़ेंगे अपना पार्ट थर्ड लेसन नमबर ट्वेंटी का जिसका टॉपिक है आईसो काइनेटिक कॉंट्रेक्शन स्वाइए स्टार्ट करते हैं अज़गे अगर आईसो काइनेटिक कॉंट्रेक्शन के दोनों फेसे वे चांट्रीक दोरा इस पर्सट के दोरा या किसी मशीन के दोरा किमें अगर पर इस तरह से लिए करते हूं करता हम यह क्या हुआ है निटर पर इसके अगनेटिक को अगरते हैं इसको मैं अगर इस हाथ से ऐसे oppose करूँ जब यह उपर की तरफ मैं push कर रहा हूँ तो यहां पर मैं इस हाथ से इसको oppose कर रहा हूँ तो यह क्या हुआ एक isokinetic contraction का एक्जाम पर हुआ ही अगर जब मैं इसको lower down करूँ इसको रहा हुआ है तो यहां पर मैं यहां तक जब ले जा रहा हूँ जो इसको फिर से इस हाथ से मैं इसको रोग रहा हूँ ठीक है अगर मैं इसको कंट्रोल कर रहा हूँ तो यहां पर जो contraction perform हो रहा है यह isokinetic contraction होता है जब भी हम अपने movement को आइधर वो concentric movement हो या eccentric movement हो अगर हम इसको control कर रहे हैं किसी चीज से उसको रोग रहे हैं किसी चीज से तो यह एक isokinetic contraction हमारे muscle के अंदर देता है जैसे कि आपने देखा कि जब मैं ऐसे उठा रहा हूँ तो मैं इस हाँ से इसको रोपने कोशिश कर रहा हूँ और अपना यह force लगा रहा हो कि उधर जाए और इस वाले हां से force लगा रहा हो कि इधर आए इंडिया में नियर बाउट अभी तक कोई isokinetic contraction बेस जिम नहीं है एक 2017 में एक जिम खुला था मुंबाई के जुह एरिया में लेकिन वह भी जार दिन चरह नहीं 6 मंत में बंद हो गया क्योंकि वहां की जो membership fees थी बहुत जादा थी और इसको बंद करना पड़ा क्योंकि उस और अगर आपको best strength, best stamina, best result चाहिए तो जो isokinetic contraction based machine होती है या आपकी result के रिए बहुत अच्छी है, बहुत जादा अच्छी है isokinetic contraction वारी machines होती है या mainly rehabilitation में बहुत जादा काम आती है, rehabilitation कहने का मतलब अगर आपको कोई injury हुई है तो फिर से आपको normal condition में आपकी लाने को rehabilitation बोला जाता है अगर आप physiotherapist के clinic जाएंगे तो वहां पे जो machines होती है वह isokinetic contraction पे based होती है इन machine की खासियत यह होती है कि यह आपके movement के दोनों face concentric face और eccentric face को control करती है और जो energy है उसको constant maintain करके रखती है जिससे muscle की strength बहुत जल्दी आती है और muscle की recovery होती है वो बहुत fast हो जाती है मैं आपको एक छोटी सी clip दिखाता हूँ जिससे आपको और अच्छे से clear हो जाएगा कि कैसे isokinetic contraction वारी machines काम करती है में यह physiotherapist के clinic में आपको मिल जाएंगी देखने को सो यह है वो machine यहाँ पर जब आप lift करते हैं या lower down करते हैं तो आपके इस concentric and eccentric movement को दोनों movement को यह machine oppose करती है सो जब ही अगर आपको कोई injury होती है तो physiotherapist इसी machine का use करके आपकी muscle की strength को increase करते हैं और आपकी recovery को accelerate करते हैं fast करते हैं इससे क्या होता है जो आपका injured portion उसके आसपास की massage जल्दी recover होती है जल्दी strengthen होती है I hope आपको isokainetic contraction क्या होता अच्छी तरह से समझ में आगया होगा आच्छी वीडियो मिलता ही हम फिर मिलते है अपने next वीडियो में और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आ है तो में शो में चलको subscribe कर लें hit the bell icon ताकि इसी तरह की informative information आपसे कभी miss नहों और इस वीडियो मे लाइक कमेंड कर दिया करो यार बहुत महनत लगती है इन वीडियो को आप तक पहुंचाने के लिए so thanks for watching stay healthy stay fit by चेहन